नमस्कार, मैं हूं कुमार कौशल और आप देख रहे हैं the modular kitchen. The modular kitchen एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे मैं आपको MODULAR KITCHEN से जुड़ी हुई जानकारियां देता हूं और आज इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए Chimney का जो दूसरा एपिसोड है वो मैं आपको दिखलाता हूं। इस वीडियो में मैं आपको दिखलाऊंगा कि Chimney के साइजेस कौन-कौन से होते हैं और Chimney कितने तरह के होते हैं। तो आइए स्क्रीन पर चलते हैं।
डक्ट के हिसाब से Chimney दो प्रकार के होते हैं, ducting chimney, ductless chimney. Ducting chimney वैसी Chimney जो एयर सक करने के बाद फिल्टर में ऑयल और ग्रीसी पार्टिकल कलेक्ट करता है और रेस्ट फ्यूम एंड ओडर को पाइप या पीवीसी आउटलेट की सहायता से आउटसाइड रिलीज करता है। तो नॉर्मली जो हम लोग घरों में चिमनियों को देखते हैं जिसमें डक्ट लगा रहता है, जिसमें पाइप लगी होती है, वो डक्टिंग Chimney है। प्रॉस के फ़ायदे, इंडियन कुकिंग के हिसाब से ये Chimney ज़्यादा इफ़िशियंट Chimney है। ये स्मोक, डस्ट, फ्यूम को हाई अमाउंट में सक करता है। ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। अगर आपका बजट कम हो तो भी आप इसे अपने किचन में लगा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां कम बजट की डक्टिंग Chimney भी बनाती हैं। कॉन्स, नुकसान, डक्टिंग Chimney के लिए प्रॉपर इंस्टॉलेशन ज़रूरी है। इस Chimney को आप अपने आप नहीं लगा सकते। नॉइजी, देखो Chimney कोई भी हो, वेदर इट इज़ डक्टलेस और डक्टिंग, नॉइज़ दोनों में आता है। पर बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो हाई एंड चिमनियाँ बनाती हैं, उसमें आवाज़ कंपैरेटिवली कम आती है। Ductless chimney या रिड्यूसिंग Chimney. Ductless chimney या रिड्यूसिंग Chimney में एक मोटर होता है और एक फ़ैन या ब्लोअर होता है। जो एयर एब्जॉर्ब होता है Chimney के द्वारा, वो चारकोल फिल्टर से होकर निकलता है, जो हीट, ओडर और स्मोक को एब्जॉर्ब कर लेता है और क्लीन एयर को फिर से किचन में रिलीज कर देता है। इसके फ़ायदे, इजी टू इंस्टॉल, इसे इंस्टॉल करना बहुत आसान है। कॉन्स, इसके नुकसान, इसमें फ़िल्टर को हर तीन महीने चार महीने में डिपेंड करता है आप किस तरह का खाना बनाते हो अपने किचन में, आपको फ़िल्टर बदलना होगा। इसमें फ़िल्टर साफ़ नहीं किया जाता, इसमें फ़िल्टर बदला जाता है। ये ज़्यादा आवाज़ करता है और किचन की सेम एयर को वो रिसर्कुलेट करता है किचन में। साइज़ ऑफ Chimney, Chimney का साइज़ आपको बता दूं, Chimney का साइज़ दो फुट, ढाई फुट और तीन फुट होता है, ऐसा बेचने वाली कंपनियां कहती हैं, पर इनका एग्जैक्ट साइज़ उतना नहीं होता। दो फुट को नॉर्मली अगर हम लोग छः सौ एम एम कंसीडर करते हैं, पर Chimney का साइज़ 580 टू 585 एम एम तक ही होता है। ऐसा ही तीन फुट वाले Chimney में भी होता है, वो भी 900 एम एम ना होकर 880, 885 एम एम के आसपास होता है। आप कोशिश करें कि हॉब यूनिट का साइज़ Chimney के साइज़ के बराबर हो, यानी अगर हॉब यूनिट आप तीन फुट की लगा रहे हो तो Chimney भी तीन फुट की लगेगी। तो हॉब यूनिट तीन फुट की लगाओगे तो आप उसमें हॉब और कुकटॉप भी तीन फुट की लगाओगे। अगर हॉब यूनिट आप छः सौ एम एम की लगाते हो यानी दो फुट की लगाते हो तो Chimney भी आपकी दो फुट की लगेगी। अगर जगह कम हो तो विषम परिस्थिति में कभी कभार हम Chimney का साइज़ छोटा कर सकते हैं, परंतु नॉर्मली आप ऐसा करने की कोशिश ना करें। अगर ऐसा हो जाए कि हॉब या कुकटॉप हमें तीन फुट का लगाना है और ऊपर में जगह नहीं है हमारे पास किसी कारण से, वहाँ दो फुट का लगाना है मुझे Chimney, तो उस वक्त क्या करना है कि अगर आप खुद से Chimney लगा रहे हो तो आप Chimney खरीदते वक्त हमेशा ध्यान दें कि उसकी जो सक्शन कैपेसिटी है वो ज़्यादा हो, या जो ओनर हो या जो आपके क्लाइंट हो अगर वो खुद खरीद रहे हैं तो आप उन्हें ये बात बता दें कि Chimney जो है थोड़ा पावरफुल होना चाहिए, क्योंकि आपका हॉब या कुकटॉप जो है वो तीन फुट का है और यहाँ पे Chimney आपकी दो फुट की लग रही है, इसलिए it would be powerful. अगर आप सिविल वर्क खुद करा रहे हो तो Chimney के नीचे जो एरिया है उसमें नॉर्मल टाइल की जगह पर डिज़ाइनर टाइल लगाएँ, जिसे हाइलाइटर कहते हैं, और उनके बगल में एक पेंसिल भी लगवाएँ जो आपके हाइलाइटर से मैच करता हो। अगर आप Chimney के बगल में ग्लास की एक पेंसिल लगवाते हैं तो आपके पास पर्याप्त जगह होगा Chimney और टॉप कैबिनेट के बीच। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि आप 900 सौ एम एम या 600 सौ एम एम का हॉब यूनिट बनाते हो और सेम साइज़ का ऊपर Chimney के लिए आप जगह छोड़ देते हो, तो टॉप कैबिनेट और Chimney के बीच कभी-कभी स्पेस की कमी हो जाती है, क्योंकि Chimney को निकालने के लिए, सर्विसिंग के लिए जगह चाहिए। तो अगर आप पूरा लेकर चलते हो, 900 नीचे लिया आपने, 900 Chimney के लिए आपने ऊपर छोड़ा जगह, तो आपके पास कभी-कभार क्या होता है कि Chimney को लगाने के लिए भी आपके पास जगह कम हो जाता है, सर्विसिंग के लिए जगह कम पड़ जाती है। तो इसलिए it will be better कि आप उस जगह पे क्या करें कि दोनों साइड एक एक पेंसिल लगा दें, तो आपके पास 10-10 एम एम दोनों साइड पड़ जाएगा जगह। कुछ लोग ये पूछते हैं कि Chimney की सक्शन कितनी होनी चाहिए। Chimney का सक्शन आपके किचन पे डिपेंड करता है, किचन के वॉल्यूम पे डिपेंड करता है कि कितनी होनी चाहिए। आप किचन की वॉल्यूम निकाल ही सकते हो, length into width into height, all should be in metre. तो क्या होता है कि किचन की कितनी लंबाई है मीटर में, कितनी चौड़ाई है मीटर में और कितनी हाइट है मीटर में, तीनों को मल्टीप्लाई आप कर दें। जो इसका जो थंब रूल है, अगर कहा जाता है ना सक्शन कितनी होनी चाहिए Chimney का, देखो जितना किचन का वॉल्यूम है उसका टेन टाइम्स वो एक घंटे में अगर एयर को सक करके बाहर थ्रो करता है, then it will be the ideal suction capacity. साथ ही साथ एक और चीज़ है जो सक्शन पावर को प्रभावित करती है, वो है डिस्टेंस। आप किचन से कितनी दूरी पे अपने पाइप को ले जा रहे हो गैस को निकालने के लिए, धुआं को निकालने के लिए, फ्यूम को निकालने के लिए। कुछ लोग ग्राउंड फ्लोर पे रहते हैं, उसे फोर्थ फ्लोर फिफ्थ फ्लोर तक Chimney की पाइप को ले जाते हैं, बट वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। कोई भी chimney more than twenty five feet से ज़्यादा एयर थ्रो नहीं कर पाएगी। अगर कहीं पे Chimney लगवाना है तो सबसे पहले आप ये देखो कि Chimney का जो हमारा पाइप है वो कहाँ से बाहर निकलेगा और कितनी दूरी के बाद बाहर निकलेगा, टोटल कितनी दूरी तक पाइप को जाना है और इसमें टोटल कितने बेंड पड़ रहे हैं। अगर किचन में आपने Chimney लगाया और वहाँ से उसका पाइप को पच्चीस फुट तीस foot with three four bend के साथ आप जाना है तो वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होगा। आप किसी भी कंपनी का Chimney लगा लो, वो सक्सेसफुल नहीं होगा। हर की एक कैपेसिटी होती है। कुछ कंपनियां इंडिया में जो हैं वो सक्शन कैपेसिटी को इतना बढ़ा चढ़ा कर पेश करती हैं क्योंकि आपके पास वो क्षमता नहीं है कि आप उनको मेज़र कर पाओगे। You have to have faith on them, आपको उन पर भरोसा रखना पड़ेगा। इंडिया में बहुत सारी कंपनियां हैं जो Chimney बेचती हैं, वो अपने बॉक्स पे या प्रोडक्ट के बारे में लिखती हैं सक्शन पर। वही यूरोपियन स्टैंडर्ड की जो कंपनियां हैं, जो विदेशी कंपनियां हैं, चाहे वो मिले हो, सीमेंस हो, एस्को हो, रोबैम हो, हेफले नागोल्ड हो, वो लोग एयर फ्लो लिखते हैं। सक्शन का मतलब यह है कि जहाँ Chimney लगा है वहाँ से जो सक कर रहा है उसकी कैपेसिटी, जहाँ पे हॉब या कुकटॉप के ऊपर आपकी Chimney लगी है वहाँ से वो सक्शन कैपेसिटी को निर्धारित करते हैं, वहाँ कि, कितना एयर को वो सक कर रहे हैं वो वहाँ लिखते हैं सक्शन में। बट यूरोपियन स्टैंडर्ड में क्या होता है कि वहाँ पे एयर फ्लो लिखा जाता है। एयर फ्लो का मतलब है दस फुट की दूरी पर विथ टू बैंड एयर का फ्लो कितना होगा, जबकि सक्शन डायरेक्ट Chimney से मेजर किया जाता है। इसलिए अगर किसी Chimney का air flow 1050 cubic metre per hour है और दूसरे का suction power 1200 cubic metre per hour है, तो जो एयर फ्लो 1050 वाला है वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये 10 फीट दूर Chimney से मेज़र किया जा रहा है।
Chimney के ब्रांड, भारत के बाज़ार में बहुत सारे Chimney के ब्रांड उपलब्ध हैं, पर एक चीज़ को मानकर चलो कि यहाँ जितने भी ब्रांड्स हैं मोस्टली इम्पोर्टर्स हैं। ये चाइना से लाते हैं और अपना स्टिकर लगाकर बेचते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। कुछ बड़े ब्रांड्स को छोड़कर बाकी सब एक जैसे हैं। दो तरह की कंपनियां हैं, एक प्रीमियम है और दूसरी नॉर्मल या एवरेज वाली हैं। जो प्रीमियम ब्रांड्स हैं उसमें सीमेंस, मिले, फेलमेक, एस्को, रोबैम, हेफले नागोल्ड, बॉश, ये सब हैं। और जो नॉर्मल ब्रांड्स हैं Glen, Kaif, Faber, Elica, Sunflame, Cucina, Hindware, Prestige, ये सब सब नॉर्मल ब्रांड्स हैं। आप कह सकते हो कि मोस्टली इसमें अधिकतर जो है इम्पोर्टर्स हैं। Types of chimney, अगर अपीयरेंस वाइज देखें, लुक वाइज देखें तो Chimney अलग अलग टाइप के होते हैं। पहला स्ट्रेट लाइन Chimney. और स्ट्रेट लाइन ट्रेडिशनल Chimney एक या दो मोटर में काफ़ी पावरफुल ऑप्शन है। ये वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है। ये आपके किचन से स्मोक और ग्रीस को बाहर करता है। इसमें कैसेट या बैफल कोई भी फिल्टर हो सकता है। ये आपको तब प्रेफर किया जाता है जब आपके किचन में हुड के लिए स्पेस ना हो और Chimney के बाद लॉफ्ट आ रहा हो। वैसी परिस्थिति में आप स्ट्रेट लाइन Chimney लगाएं। Normal hood chimney, normal hood chimney भी सभी तरह के फिल्टर के साथ आती हैं। इसमें Filterless chimney भी आता है। इसमें हुड लगा होता है। अगर आपके पास स्पेस हो तो नॉर्मल हुड Chimney का इस्तेमाल करें। Designer हुड Chimney,
इस Chimney का हुड या तो ग्लास का होता है या मेटल का होता है,
पर यह look wise normal hood chimney के कंपैरिजन में ज़्यादा खूबसूरत दिखते हैं।
Designer हुड Chimney में आपको अलग अलग सुंदर सुंदर से डिज़ाइन मिलेंगे जो आपको नॉर्मल हुड Chimney में नहीं मिलेंगे।
अब एक बात समझने की है, अगर आप दो फुट की ग्लास हुड Chimney और तीन फुट की ग्लास हुड Chimney देखते हो तो उसमें बस हुड की लंबाई का अंतर होता है, बाकी सारी चीज़ें सेम होती है। मोटर से लेके बाकी सारी चीज़ें सेम होंगी, बस दोनों साइड से छः छः इंच ग्लास की लंबाई बढ़ा देते हैं ये लोग। अगर दो फुट की जो Chimney है उसको तीन फुट की Chimney में कन्वर्ट करना है तो साइड से छः छः इंच दोनों साइड ग्लास जो है वो कर्व में बढ़ा होगा, बस इतना ही होगा। कंपनी वाले आपसे इसके लिए तीन से चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ले लेते हैं। आइलैंड Chimney, अभी तक आपने जितनी भी चिमनियों के बारे में पढ़ा वो सभी वॉल माउंटेड होती हैं।
पर जो आइलैंड Chimney होती है वो सीलिंग माउंटेड होती है। अधिकतर आइलैंड Chimney में दो साइड फंक्शन बटन होते हैं। वॉल माउंटेड Chimney की तुलना में आइलैंड Chimney काफ़ी महंगे होते हैं। आइलैंड Chimney सिर्फ आइलैंड किचन में ही लगाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि आपने एल शेप या स्ट्रेट लाइन किचन या यू शेप किचन बनाया और उसमें आइलैंड Chimney आप इंस्टॉल कर लोगे। इसके लिए आपके किचन में आइलैंड का होना बहुत ही ज़रूरी है। Downdraft chimney, इस Chimney को कुक टॉप या हॉब के बैक साइड में लगाया जाता है। ये नॉर्मली काउंटर टॉप लेवल पर होता है, पर जब इसे ऑन करते हैं तो ये बाहर आता है। इसे बेस कैबिनेट में लगाया जाता है। ये काफ़ी महंगा होता है। इंडिया में इसका प्रचलन ना के बराबर है। हर Chimney बनाने वाली कंपनी downdraft chimney नहीं बनाती, बहुत कम कंपनियां इस Chimney को बनाती हैं। जब आपको किचन का वर्क मिल जाता है या मिलने वाला होता है तो आपको बताना होता है कि Chimney के डक्ट के लिए या Chimney के पाइप के लिए दीवार में कहाँ और कितना बड़ा होल होगा। नॉर्मली Chimney के डक्ट का डाया छः इंच होता है तो दीवार में होल सात इंच का होगा। जब आप किचन को डिज़ाइन करेंगे और कोटेशन देंगे तो Chimney के बैलेंस और Chimney के डक्ट को कवर करने के लिए जो मटेरियल लगेगा उसका कॉस्ट अवश्य जोड़ लें। कुछ कंपनियां Chimney के साथ डक्ट देती हैं तो कुछ कंपनियां नहीं देती हैं, उसे एक्स्ट्रा पैसे देकर खरीदना होता है। Chimney खरीदने से पहले आप ज़रूर मेजर कर लो कि कितने फीट लेंथ की डक्ट आपको चाहिए। आपको कॉवल भी खरीदना पड़ेगा। Chimney को इंस्टॉल करने के लिए कंपनियां इंस्टॉलर प्रोवाइड करती हैं जो अधिकतर फ्री होती है। कॉवल और पाइप के बीच में आप नेट लगाने की कोशिश करें सो that rodents या बर्ड्स डक्ट के अंदर ना जा सकें। Chimney खरीदते वक्त आपको हर छोटी बड़ी चीज़ का ख्याल रखना है, जैसे कि chimney, filter type, suction power of chimney, size, design, duct, budget and aesthetic. इन सारी चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। Chimney की इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए भी आपको टॉप कैबिनेट और Chimney के पास एक पाँच एम्पियर का एक सॉकेट लगाना पड़ेगा।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक्स।